कई उठने लग गए हैं क्योंकि अब इसके तार कहां कहां हैं वो जाज का विश्य है जाज इस पर चल रही है लेकिन एक बात तो दिख रहा है कि साज़श बहुत बड़ी थी लेकिन ये सब कुछ हुआ क्यों दरसल बीजेपी के दो नेता उन्होंने विवादर टिपड़िं की उसके बाद से ये हंगामा बर्पा उन दोनों को बाहर कर रास्ता दिखा दिया गया है लेकिन बावजूद इसके बीजेपी को एक तकड़ा डैमेज हुआ है कानपूर में ये बवाल जिस बयान पर हुआ ये हिंसा ये पत्थर बाजी जिस बयान पर हुई वो बयान देने वाली नुपूर शर्मा और उनके बयान पर विवाद और तूर देने वाले नविन जिंदल पर बीजेपी ने सक्ती दिखाई है नुपूर शर्मा को बीजेपी से सस्पेंड कर दिया गया नविन जिन्दल को बीजेपी से बाहर कर दिया गया है क्योंकि इन दो नेताओं की जुबान ने वो जहर बोया की बीजेपी बेचेन हो गई एक सेकुलर देश में सर्वधर्म संभाव वाले संविधान से चलने वाले मुल्क में इन दोनोंने मज़भी टिपणी की ऐसी टिपणी जो धर्मिक आस्था पर चोट पहुँचाने वाली थी आहत करने वाली थी इतनी आपती जनक थी कि बीजेपी को इने बाहर का रास्ता दिखाने पर मजबूर हो जाना पड़ा नुपूर शर्मा के बयान पर घमा सांताब शुरू हुआ जब टीवी डिबेट में उनकी एक टिपणी मरियादा की हद लांग गई कानपूर में तो पत्थर चलने लगे, गोलिया चलने लगी मुस्लिम समाज ने तीखा प्रतिरोध किया तो नुपूर शर्मा सामने आई और अपनी सफाई भी पेश की नुपूर शर्मा की ये सफाई काफी नहीं रही क्योंकि मामला तूल पकड़ता किया देश का दायरा लांगते हुए इसलामिक देशों तक पहुँच गया कतर ने विरोध किया, कुवेट ने विरोध किया, एरान ने एतरास किया इन चारों मुलकों ने बयान जारी किया, भारती राजदूतों को तलब कर लिया और ये फुकता संदेश देदिया की नाराजगी किस हब तक है ये सब तब हो रहा था जब भारत के उपराश्ट पती वेंकय नैडू खोद कतर के दोरे पर थे इन चारों देशों से भारत के मजबूत कूट नितिक रिष्टे रहे यानि कि नुपूर शर्मा टीवी डिबेट में जो कह गई वो कूट नितिक रिष्टे को कचोटने लगा बात इतनी बढ़ गई कि बीजेपी को एक्शन के ये दो ख़त जारी करने पड़ गए भारत के हजारों वर्षों के इतिहास में प्रते एक धर्म फला पूला है बीजेपी किसी भी धर्म के किसी भी धर्मिक व्यक्ति के अपमान की कडिनिंदा करती है पार्टी उस विचार धरा के सक्थ खिलाफ है जो किसी भी संप्रदाय या धर्म का अपमान करती है बीजेपी ऐसी किसी विचारधारा के प्रचार नहीं करती लेकिन नवीन जिंदल अब भी कह रहे हैं जो कहा सही कहा कुछ भी गलत नहीं कहा ऐसी घटनाई होंगी तो निश्चित तोर पे मैंने भी एक सवाल पूछी तो लिया हमसे मैंने क्या कहा था मैंने एक सवाल पूछा था कि आपने आप हमारे दिवी दिरताओं के बारे में से अपमान से बाते लिख रहे हैं तो मुझे बता दीजे कि छे वर्ष की आईयो में क्या बच्चे के साथ शादी करना या करना वो किस दिशा में आता है कही बलतकार की दिशा में माना जाता है नहीं माना जाता है जब उन्होंने लिखा मैंने उसी का तो पृतिकार किया था बीजेपी ने नूपर शर्मा और नविन जिंदल पर एक्शन कर डेमेज कंट्रोल करने की कोशिश की है लेकिन इस बार नुकसान ज्यादा गहरा है इमान शुभिष्ष्षा के साथ आस्त तज्विरो